Friend job search YouTube channel में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं to signal training centre Panaji में जो वैकेंसी आउट की गई थी, उसका एग्ज़ाम के रिज़ल्ट भी आ चुका है। कैंडिडेट के स्किल के Admit Card आप बाई पोस्ट आपके घर पे भी पहुँच चुके हैं। मैंने पहले वीडियो में बताया था कि कैंडिडेट को कॉल करके आपके आ, आपको बताया गया था कि आपका स्किल टेस्ट में आप पास हो गए हैं। तो अभी आपके पास पोस्ट ऑफिस से भी जो Admit Card हैं वो कैंडिडेट के पास पहुंच गए हैं। तो यह न्यूज़ एकदम बिल्कुल कंफर्म है। आपको मैं स्किल का टेस्ट का Admit Card है वो भी दिखाने वाला हूँ और साथ में कंप्लीट जो स्किल टेस्ट में क्या करवाया जाएगा उसके बारे में पूरी कंप्लीट जानकारी देने वाला हूँ। स्किल टेस्ट के बारे में जो कंप्लीट जानकारी है वह अब मैंने एनालिसिस करके जो भी एग्ज़ाम प्रेजेंट में हुई हैं उनमें कैसे करवाई गई है और साथ Notification में क्या दिया गया था, स्किल टेस्ट में क्या करवाया जाएगा।
Admit Card आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। इसमें Admit Card में टू सिग्नल हेड हेडक्वार्टर से आपका जारी किया गया है। पणजी से यह है आपका आर्मी नंबर दिया गया है। आर्मी के फ़ोन से ही फ़ोन करेंगे तो इस पर कॉल जाएगा। नॉर्मल फ़ोन से आपके फ़ोन पे नहीं, इस पर फ़ोन नहीं कर सकते। उसके बाद में एलडीसी का इनका रहने वाला है। एससी कैटेगरी से थे इनका सिलेक्शन आपका शॉर्ट लिस्टेड किया गया है। इनका 25 जुलाई को आप देख सकते हैं रिपोर्टिंग टाइम दिया गया है। रिपोर्टिंग टाइम साढ़े आठ बजे का रिपोर्टिंग टाइम दिया गया है। जगह का नाम आपको दिया गया है। इससे बहुत ज़्यादा कैंडिडेट कंफ्यूज हो रहे थे कि ये जाना कहाँ पे है, तो ये है three military training regiment Navelim camp camp south Goa, जो मडगांव है वहाँ पे स्थित है। आपका जो पणजी स्टेशन से पहले एक मडगांव स्टेशन आता है, वहाँ पे आपको उतरना होगा। वहाँ पे आपको ऑटो वाले से या किसी भी जो टैक्सी वाले से पूछेंगे तो नवेलियम कैंप वहाँ प्रसिद्ध है, वहाँ पे आप जा सकते हैं। मडगांव स्टेशन से पहले पे ही आपके पास उतरना होगा। या टी ए टू के लिए आप देख सकते हैं शेड्यूल आपका 25 से 27 दो दिन आपका रहने वाला है, तो अपने अरेंजमेंट के साथ जाएं, दो दिन आपको वहाँ रुकना पड़ेगा। उसमें देख सकते हैं यदि टी ए टू है वह आपको बिल्कुल रिपोर्टिंग टाइम और डेट टाइम दिया गया है, उसी आधार पे आपको पहुंचना होगा। इस यदि आप लेट पहुंचते हैं तो आपको कोई भी चांस नहीं दिया जाएगा। दूसरे दिन पहुंचे या या तीसरे दिन पहुंचे तो आपको कोई भी चांस नहीं दिया जाएगा, उसमें आपको निकाल दिया जाएगा। आपका ट्रैवलिंग अलाउंस और टी ए डी ए नहीं दिया जाएगा, कोई भी आपको टी ए डी ए नहीं देने जान दिया जाएगा। उसके बाद में आपको जो Admit Card है वह बिल्कुल साथ में लेके जाना है और ओरिजिनल आईडी आपको साथ में लेके जाना है। इसमें बाकी के डॉक्यूमेंट आपको नहीं मंगाए गए हैं, लेकिन बैक जो भी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है वह साथ लेके जाएं। बिल्कुल भी कैंडिडेट जितने भी जा रहे हैं अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट साथ में लेके जाएं। और उसमें दिया गया है कोविड कोविड प्रोटोकॉल की पूरी पालना करनी होगी। उसके साथ ही आपको अलग मैं आपको वैकेंसीज़ के बारे में और स्किल टेस्ट के बारे में बता देता हूँ। आप वैकेंसी देख सकते हैं, ये वैकेंसीज आउट की गई थी। इन वैकेंसी पे आपकी रिक्रूटमेंट हो रही है। आधे से ज़्यादा कैंडिडेट को जो भी आपकी Notification है उसको पता भी नहीं है कितनी वैकेंसीज आउट की गई थी, कैटेगरी वाइज कितनी वैकेंसी है।
तो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं सिविल इंस्ट्रक्टर की दो वैकेंसी थी, स्टेनोग्राफर ग्रेड सेकंड की आपकी एक वैकेंसी थी, लोअर डिवीजन क्लर्क की सबसे ज़्यादा वैकेंसी थी सत्रह वैकेंसी, जिस पे सबसे ज़्यादा कैंडिडेट हैं फिलहाल और सबसे ज़्यादा कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्टेड किया गया है। अब उसके बाद में ड्राफ्टमैन ग्रेड थर्ड की आपकी एक पोस्ट थी, सिविल मोटर ड्राइवर की बहुत अच्छी पोस्ट थी, बारह टोटल पोस्ट थी। तो इसमें भी बहुत कम कैंडिडेट रहने वाले हैं, इसमें कम ही कैंडिडेट को आपको वहाँ पे स्किल टेस्ट के लिए बुलाया गया है। साथ ही कम ही कैंडिडेट ने वहाँ पे एग्ज़ाम दिया था तो इसका कट ऑफ भी कम ही गया है। एम टी एस चौकीदार की ओनली एक पोस्ट थी, एम टी एस मैसेंजर की आपकी सात पोस्ट थी, फटिकमैन की आपकी पाँच पोस्ट थी। टोटल आपकी फोर्टी सिक्स पोस्ट पे वैकेंसीज निकाली गई थी। अभी मैं आपको दिखा देता हूँ स्किल टेस्ट में क्या क्या करवाया जाएगा और जो Notification में स्किल टेस्ट में क्या क्या आपको दिया गया था। आप पहली पोस्ट थी सिविल ट्रेनिंग इंस्ट्रक्टर, जो कि आपको बोलते हैं सिविलियन ट्रेनिंग इंस्ट्रक्टर होता है, जो फौजियों को वहाँ पढ़ाने के जो ट्रेनिंग सेंटर है, सिग्नल का ट्रेनिंग सेंटर है, वहाँ पे पढ़ाने के लिए उनको सिविलियन ट्रेनिंग सेंटर जो इंस्ट्रक्टर है वह रखते हैं। तो आप देख सकते हैं यह श्रीमान जी ट्रेनिंग इंस्ट्रक्टर हैं, यह आप इन फौजियों को पढ़ा रहे हैं। आप देख सकते हैं बिल्कुल यह रियल फोटो है। हमारे सेंटर में भी ऐसा होता है, इंस्ट्रक्टर होते हैं, हमारे सेंटर में भी इंस्ट्रक्टर हैं। तो वहाँ पे जो सिविल इंस्ट्रक्टर बोलते हैं, एस टी टी I बोलते हैं, जे टी टी I होते हैं, जूनियर इंस्ट्रक्टर होते हैं और S T T I senior instructor उनका बढ़ जाता है ओहदा। तो इसकी टोटल पोस्ट थी दो। इसमें आपका इंस्ट्रक्टर का मतलब है ये पढ़ाना, आपको मतलब teaching का ज्ञान होना चाहिए, अनुभव होना चाहिए, आपको teaching के बारे में ही आपको नॉलेज दिया पूछा जाएगा। इसके बारे में आपको मैं दिखा देता हूँ Notification में क्या दिया गया था, क्या पूछा जाएगा इसके बारे में। सो सिविल इंस्ट्रक्टर का जो सी सी टी I बोलते हैं, उस सिविल इंस्ट्रक्टर का जो सिलेबस है वो आप देख सकते हैं स्क्रीन पे। यह आपकी Notification से में दिया गया था, जिसमें आपका पहला पेपर तो हो चुका है, जिसमें आप जिन भी कैंडिडेट का पेपर पास हो गया है उन्हीं को कैंडिडेट को आपके नेक्स्ट स्टेप के लिए बुलाया गया है, जो कि वे टायर टू। टायर टू में आपका क्या क्या होने वाला है उसमें आप देख सकते हैं। टायर टू में पहला रहेगा आप डिस्क्रिप्टिव टेस्ट, जिसमें आपके पूछा जाएगा आपका एस्से, उसमें दिया गया साफ आपको एस्से देगा, जिसमें आपका 200 से 250 वर्ड में आपको एस्से लिखना होगा। उसके बाद में आपका लेटर राइटिंग या एप्लीकेशन राइटिंग 150 से 200 पर वर्ड की आपकी लेटर राइटिंग लिखनी होगी, जिसमें आपको टोटल मिनट दिया जाएगा एक घंटा सिक्सटी मिनट आपको दी जाएंगी और आपको मिनिमम थर्टी थर्टी थ्री परसेंट आपको लाना ज़रूरी है। इसमें कैंडिडेट के नंबर है जो आपके टीयर वन और टीयर टू के दोनों के नंबर जुड़ेंगे, जिसका आपका टोटल ये आपका दो हंड्रेड मार्क्स का आपका पेपर रहेगा। इसमें आप देख सकते हैं टोटल जो आपका था ये 200 मार्क्स का आपका था। इसमें 200 मार्क्स प्लस ये 100 मार्क्स उसके 300 मार्क्स टोटल हो जाएंगे। 300 मार्क्स पे ही आपकी मेरिट बनेगी। तो जो भी कैंडिडेट जा रहे हैं एस्से और जो भी लेटर राइटिंग है उसकी तैयारी करके जाएं साथ। लेकिन ये भी कैंडिडेट के लिए बहुत अच्छी बात है, जो कैंडिडेट इंग्लिश या हिंदी में दोनों में लिख सकते हैं। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपको इंग्लिश नहीं आती है तो हिंदी में भी लिख सकते हैं आप, या इंग्लिश आती है तो हिंदी में लिखने की ज़रूरत नहीं है, इंग्लिश में भी आप लिख सकते हैं, दोनों में आप लिख सकते हैं।
लेकिन ऐसा नहीं है कि एक लेटर राइटिंग हिंदी में लिखा, इससे हिंदी इंग्लिश में लिख दिया, ऐसा नहीं। दोनों आपको हिंदी चॉइस करना होगा या दोनों इंग्लिश, आप दोनों के लिए अच्छी बात है, हिंदी कैंडिडेट के लिए और जो इंग्लिश वाले कैंडिडेट के लिए, दोनों के लिए अच्छी बात है। उसके बाद में होगी टाइपिंग टेस्ट। टाइपिंग टेस्ट में आपका क्या रहेगा, आपकी टाइपिंग टेस्ट में आपका पावर पॉइंट में काम करवाया जाएगा, उसके बाद में एक्सेल में काम करवा के देखा जाएगा। टोटल आपका 60 मिनट का दिया जाएगा आपको, उसमें जो भी एक प्रोजेक्ट दिया जाएगा जिसमें पावर पॉइंट और एक्सेल में काम करना होगा। उसके बाद में प्रैक्टिकल टेस्ट, प्रैक्टिकल टेस्ट में आपका जो कमांडेड है वहाँ का डिसाइड करेगा कि आपको प्रैक्टिकल टेस्ट में क्या दिया जाएगा। प्रैक्टिकल टेस्ट में मैंने बता दिया जो सीटीआई होता है, एक, एक पढ़ाने वाला टीचर होता है जो फौजियों को पढ़ाएगा, जो भी रिक्रूट होंगे वहाँ पे जो ट्रेनिंग करने आएंगे उनको पढ़ाने वाला होता है। तो पढ़ाने वाले की क्या आप समझ सकते हैं, teaching का आपका अनुभव होना चाहिए। जो भी कैंडिडेट जा रहे हैं वो अपना पूरा कंप्लीट सामने आपको खड़ा कर दिया जाएगा, कैंडिडेट के सामने आपको पीछे अफसर बैठ जाएगा, वो आपकी teaching स्किल दिखेगा कि आपकी teaching स्किल, teaching स्किल क्या है। लेकिन आपके इसके कोई भी मार्क्स नहीं रहेंगे, ओनली क्वालिफाई मार्क्स ही आपका रहेगा, जिसमें on go and go base है, इसमें कोई भी आपका मार्क्स नहीं रहने वाला है। मार्क्स रहेंगे आपके दो के, ओनली आपका डिस्ट्रिक्टिव पे, पेपर रहेगा उसमें, और आपके जो आपने पेपर दिया है, आपने जो ऑब्जेक्टिव टाइप का जो पेपर एग्जामिनेशन दे के आए हैं उसमें आपके जो मार्क्स आए हैं उसी के आधार पर आपकी जो फाइनल मेरिट निकल जाएगी, उसी के आधार पर आपका जो भी सिलेक्शन है अपॉइंटमेंट लेटर सेंड कर दिए जाएंगे। इनका जो लेटर, जो अपॉइंटमेंट लेटर है वो अभी जल्दी आने वाले हैं, क्योंकि जो जैसे प्रोसेस की है उन्होंने, जैसे कि उन्होंने बीस ट्वेंटी डेज़ में ओनली आपके जो रिजल्ट निकाल दिया है, तो आगे का रिजल्ट भी जल्दी आपका आउट किया जाएगा। तो जो भी कैंडिडेट जा रहे हैं अपने स्किल की पूरी तैयारी के साथ जाएं, जो भी स्किल के सामने कैंडिडेट को पढ़ाने की जो स्किल है वो अपने पूरी अच्छे से तैयार करके जाएं, बोलने की जो स्किल है वो अच्छे से तैयार करके जाएं। स्टेनोग्राफर सेकंड ग्रेड सेकंड की वैकेंसी थी, ओबीसी की एक कैंडिडेट की ओनली वैकेंसी थी। स्टेनोग्राफर का काम रहता है शॉर्ट हैंडिंग को आपको क्लियर करना, मतलब शॉर्ट हैंडिंग जो भी अफसर बोलता है उसको पूरा कंप्लीट लिख के एक ड्राफ्ट बना के तैयार करना, वही है शॉर्ट हैंडिंग बोलता है। जो स्टेनोग्राफर होता है ज़्यादातर अफसर्स के पीए होते हैं, पीए मतलब पर्सनल असिस्टेंट, उनका पूरा कंप्लीट काम करना, शेड्यूल बनाना आपका काम होता है। पर जो भी स्टेनोग्राफर होता है उसका जो भी आपकी शॉर्ट हैंडिंग, जो भी आपकी मीटिंग वगैरह होंगी वहाँ पे आपको साथ जाना होगा, और उसके साथ जो भी शॉर्ट हैंडिंग की जाएगी, मतलब जो भी आपको उनको मीटिंग में बोला जाएगा उसको कंप्लीट आपको एक कोड वर्ड में लिखना होगा और उसका पूरा आपको बना के देना होगा, आके ड्राफ्ट बना के देना होगा, वही शॉर्ट हैंडिंग होती है। तो इसमें दो चीज़ें होती हैं, आपकी टाइपिंग भी करवाई जाती है कंप्यूटर में और साथ में शॉर्ट हैंडिंग भी आपकी करवाई जाती है। तो आपका जो Notification में दिया
स्टेनोग्राफर ग्रेड सेकंड की बात करें तो इसमें आपका जो Official Notification में जो सिलेबस दिया उसमें आपका जो अब रिटन एग्ज़ाम हो चुका है जिसमें 200 नंबर का था। उसके बाद में आपका जो रहने वाला डिस्क्रिप्टिव पेपर और शॉर्ट हैंडिंग और टाइपिंग, उसमें डिस्क्रिप्टिव पेपर में आपका सेम दिया गया है, एस सी आपका 200 से ढाई सौ वर्ड में रहेगा और लेटर जो एप्लीकेशन है एक डेढ़ सौ से दो सौ वर्ड में आपकी एप्लीकेशन रहेगी। मिनिमम क्वालिफाई मार्क्स आपको थर्टी थ्री परसेंट चाहिए उसमें। उसके जो आपका जो पेपर रहेगा टोटल हंड्रेड नंबर का रहेगा और एक घंटे का आपका पेपर रहने वाला है। तो अपने पेपर की पूरी प्रिपरेशन करके जाएँ, हिंदी इंग्लिश दोनों में आप लिख सकते हैं। तो उसके बाद में आपकी शॉर्ट हैंडिंग टाइपिंग रहेगी, जिसमें आपका शॉर्ट हैंडिंग टाइपिंग क्वालिफाई करना बहुत ज़रूरी है। नहीं तो यदि क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं तो आपको गो एंड गो वेस्ट पर निकाल दिया जाता है। उसमें आपका पहले रहता है दस मिनट में अस्सी पर मिनट शॉर्ट हैंडिंग रहती है। ट्रांसलेटर रहता है आपका, जिसमें फिफ्टी मिनट इंग्लिश में और सिक्सटी फाइव मिनट आपकी हिंदी में आपको दिया जाता है इस बनाने के लिए, करने के लिए। तो ये आप कंप्लीट तैयार करके जाएँ। उसमें आपका जो पेपर, जो फाइनल मेरिट है वो आपकी टीयर वन और टीयर टू जो आपका दिया गया टीयर टू में जो आपका दिया गया हंड्रेड नंबर नंबर का जो पेपर दिया जाएगा डिस्ट्रिक्टिव पेपर, उसी के नंबर दोनों जुड़ के ही आपका तीन सौ नंबर जो हो जाएँगे टोटल, उसमें से आपकी मेरिट निकलेगी, उसके आधार पर ही आपका सिलेक्शन होगा। नेक्स्ट जो वैकेंसी थी उसकी बाद में आप बात करें तो जो लोअर डिवीज़न क्लर्क थी, थी जिसमें टोटल सबसे ज़्यादा पोस्ट थी सेवन सत्रह पोस्ट थी, सबसे ज़्यादा कैंडिडेट इसी एक में एग्ज़ाम दिया था और इसी में सबसे ज़्यादा आपके कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड किए गए हैं जो आपकी स्किल टेस्ट के लिए। स्किल टेस्ट में आपको दस कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड किए जाते हैं, जिनकी संख्या बढ़कर आपकी बारह तक भी हो जाती है सेम मार्क्स होने पर। जो आपका जो लोअर डिवीज़न क्लर्क होता है, क्लर्क आप समझते होंगे जो ऑफिस में बाबू करने वाले काम, उसी का आपका काम रहता है कंप्लीट। एलडीसी एलडीसी का जो सिलेबस है वह है उसकी फुल Notification आप देख सकते हैं स्क्रीन पे, जिसमें आपका पहला आपका रिटन टेस्ट हो चुका है, जिसमें आपका 200 नंबर का रिटन टेस्ट हुआ था। उसके बाद में डिस्ट्रीब्यूटिव पेपर रहेगा, जिसमें आपका लिखित में आपको लिखना होगा, इससे 200 से 250 वर्ड में आपका एसे लिखना होगा। उसके बाद में लेटर राइटिंग, एप्लीकेशन राइटिंग आपसे डेढ़ सौ से 200 वर्ड में आपको लेटर राइटिंग और जो आपकी एप्लीकेशन लिखनी होगी। जो आपका 60 नंबर, 60 आवर्स का मतलब वन आवर्स का आपका पेपर रहेगा और 100 नंबर का आपका मार्क्स का पेपर रहेगा। टोटल आपके 300 मार्क्स हैं, उसके आधार पर ही आपके मेरिट बनेगी। उसके बाद में रहती है typing test. Typing test LDC में बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो जो भी कैंडिडेट हैं टाइपिंग टेस्ट की तैयारी करके जाएं। साथ में ही मैं बताना चाहूँगा उन कैंडिडेट को कि, कि जो भी टाइपिंग टेस्ट है वह पेपर पे दिया जाएगा, जिस पे साढ़े तीन सौ वर्ड आपको दिए जाएंगे, जो कि आपको इंग्लिश वाले कैंडिडेट हैं उनको साढ़े तीन सौ वर्ड और उसके बाद में हिंदी वाले कैंडिडेट हैं उनको तीन सौ वर्ड दिए जाएंगे। आपको दस मिनट का टाइम दिया जाएगा और पूरा कंप्लीट आपको आप टाइप करना होगा नाइन्टी परसेंट एक्यूरेसी के साथ। नाइन्टी परसेंट एक्यूरेसी मतलब आप जो आप लिखते हैं, जो भी आपको दिया गया है पेपर पे और जो आप लिखते हैं उसमें जो एक्यूरेसी मतलब आपने सही से टाइप किया है कि नहीं किया, उसकी एक्यूरेसी आपकी नाइन्टी परसेंट होनी चाहिए, तो ही आपका जो मान्य जाएगा थर्टी जो भी पर वर्ड मिनट आपकी मानी जाएगी हिंदी में और थर्टी फाइव मानी जाएगी आपकी इंग्लिश में।
बैक स्पेस में रहता है, लेकिन बैक स्पेस यदि आप यूज करने लगे तो आपका टाइमिंग कंप्लीट हो जाएगा और आप पूरा पेपर टाइप नहीं कर पाएंगे। और आपकी सबसे बड़ी बात यह है कि पेपर पे टाइपिंग करवाई जाएगी। पेपर मतलब आपको ए फोर साइज पेपर आपको दिया जाएगा, पेपर पे लिखा होगा, वो आपको कंप्यूटर में टाइप करना होगा। बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे होते हैं जो टाइपिंग मास्टर पे तैयारी करते हैं। उन कैंडिडेट को मैं कहना चाहूँगा कि वह कैंडिडेट अपनी टाइपिंग मास्टर पे तैयारी न करें, पेपर पे तैयारी करें, जिससे आपकी जो भी आपकी स्किल बढ़ेगी, क्योंकि वहाँ पे आपको पेपर पे ही टाइपिंग करवाई जाएगी, पेपर दिया जाएगा, उसी के आधार पर आपको उस पर कंप्यूटर पर टाइपिंग करनी होगी। कई कैंडिडेट यदि घर पे टाइपिंग मास्टर पे तैयारी करके वहाँ पे सीधे चले जाते हैं, जिसकी वजह से क्या प्रॉब्लम दिक्कतें देखने को मिलती हैं। एक तो ये होती है कि जो आपको पेपर दिया जाता है उसमें आपकी जो लाइन होती है वो स्किप होती जाती है, कई बार भूल जाते हैं आपकी लाइन कहाँ पे कहीं भूल जाते हैं और कहीं की कहीं चली जाती है, आप टाइप ही सही नहीं कर पाते, फिर वापस बैक स्पेस मारना शुरू कर देते हैं, इतनी देर में आपका टाइम हो जाता है, इसलिए आपकी टाइपिंग में आपको निकाल दिया जाता है। आपकी हर बार वैकेंसी ऐसी होती हैं, आधे से ज़्यादा कैंडिडेट ऐसे होते हैं जो टाइपिंग ही नहीं कर पाते, उसी में मैन आपके जो टाइपिंग टेस्ट में ही फेल होते हैं सबसे ज़्यादा एलडीसी में कैंडिडेट। तो एलडीसी वाले कैंडिडेट को मैं यही बताना चाहूँगा कि टाइपिंग टेस्ट ही मैन है इसमें। यदि आप शॉर्ट लिस्टेड हो चुके हैं तो आप शॉर्ट लिस्टेड हो चुके हैं तो आपके मार्क्स मायने नहीं रखेंगे, आपका टाइपिंग टेस्ट ही मायने रखेगा। यदि आप अच्छे से पूरा कंप्लीट टाइपिंग टेस्ट कर दिया तो आपका सिलेक्शन कंप्लीट है, या मान लीजिए आप, क्योंकि आपके टाइपिंग टेस्ट ही मायने होते हैं। और इसके बाद में बात करूँ तो जो टाइप दूसरा ये रहता है प्रॉब्लम, जो पेपर देते हैं उसको रखने की प्रॉब्लम आती है। कई कीबोर्ड कैंडिडेट कीबोर्ड के नीचे रखते हैं, कभी स्क्रीन के सामने रखते हैं, कभी पेपर इधर उड़ गया, कभी पेपर उधर उड़ गया। इसकी वजह से कैंडिडेट को मैं यही कहना चाहूँगा कि टाइपिंग टेस्ट करना है तो आप अपने घर पे करना है, जो भी तैयारी करनी है तो पेपर सामने फ्रंट में रख के उसी से टाइप करके अपने को तैयारी करनी है, जिससे आप वहाँ जाते ही पूरे एकदम प्रिपेयर रहें और उसी हिसाब से फटाफट आप जो भी है टाइप कर दें। उसके बाद में आपका जो ये बता दिया मैंने टाइपिंग टेस्ट रहेगा। उसके बाद में जो पूरी आपके टाइपिंग टीयर वन और टीयर टू दोनों के मार्क्स आपके ऐड होके मैंने बता दिया कि आपका जो फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगी, टाइपिंग टेस्ट क्लियर होने पे ही आपके दोनों की आपकी मेरिट बनेगी, नहीं तो आप टाइपिंग टेस्ट क्लियर नहीं किया तो आप फेल हो जाएंगे, चाहे आपके मार्क्स कितने भी हो। लास्ट में आपके दोनों के मार्क्स जुड़ के ही आपकी टाइपिंग मेरे फाइनल मेरिट बना के आपका रिजल्ट निकाल दिया जाएगा। मैं भी एलडीसी के पद पे ही सेवन ईयर्स से डिफेंस में ही काम कर रहा हूँ। बहुत ही अच्छी जॉब होती है, आप तैयारी करें, अच्छे से पेपर पे टाइपिंग की तैयारी करें, जिससे आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। और जो भी कैंडिडेट की इससे संबंधित कोई क्यूरी हो स्पेशल एलडीसी के लिए तो आप प्लीज़ आप comment ज़रूर करें।
उसके बाद में सबसे बड़ी वैकेंसी थी इसमें 12 vacancy total civil motor driver की। ड्राइवर की मेरिट बहुत ही कम रहती है, कैंडिडेट बहुत कम मिलते हैं। आपको जो भी कैंडिडेट जिसका स्किल टेस्ट हो चुका है, शॉर्ट लिस्टेड हो चुके हैं, उनका सबसे बड़े मायने रखेगा आप सबसे बड़ी ड्राइवरिंग। ड्राइवरिंग यदि आपने अच्छे से कर ली तो आपका सिलेक्शन पक्की बात है, पक्का है इसमें। इसमें भी आपका स्किल टेस्ट ही मायने रखता है। यदि ड्राइविंग आपने अच्छे से कर ली तो आपका ज़रूर होगा। तीन गाड़ियाँ मैंने स्क्रीन पे दिखाई हैं, इसको बोलते हैं 2.5 टन टाटा की गाड़ी होती है। उसके बाद में ये दूसरी गाड़ी जो मैंने टिक कर रहा हूँ आपको, वह गाड़ी बोलते हैं टाटा, इसकी गाड़ी रहती है ए एल एस, अशोक लेलैंड की गाड़ी गाड़ी रहती है जिसका नाम रहता है ए एल एस। इसका बॉडी है जो आगे का जो बोनेट का बॉडी है वो दोनों तरफ एक एक फीट बाहर निकला रहता है पीछे की बॉडी की तरफ से। तो आपको सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम इसी गाड़ी में होती है, यही गाड़ी सबसे ज़्यादा आपको चलवाई जाती है। तो जो भी कैंडिडेट तैयारी करके जा रहे हैं, अपने जो भी टाटा वगैरह के बड़े वाले ट्रक हैं उन पे तैयारी करके जाएं, क्योंकि इसमें आपके इसी गाड़ी को ज़्यादा दिया जाता है। ये गाड़ी आपके जो टाटा की ये गाड़ी कम दी जाती है, लेकिन जो आपकी अशोक लेलैंड की बड़ी वाली गाड़ी होती है जिसको एल एस बोलते हैं, उसी को गाड़ी को ज़्यादा लिया दिया जाता है। तो इसी गाड़ी पे तैयारी ज़्यादा करके जाएँ। बड़ी गाड़ियाँ जो बोनट की तरफ जो आपका केबिन होता है दोनों तरफ आपकी एक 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 फीट निकला रहता है, ऐसी गाड़ी आपको ज़रूर उस पर तैयारी करें। उसके बाद में दी जाती है आपकी बस। बस होती है बाउंड सीटर बस होती है, टाटा की बस होती है, वही आपको दी जाती है। तो तीनों गाड़ियों को आपको दिया जाता है। ये कई बार एक ये होता है कि एक ही गाड़ी पे आपकी करवाई जाती है स्किल टेस्ट। इसमें आपका जिग जैग टाइप में आपका निकलवाया जाता है, चारों तरफ आपको एक लाइनिंग बना दी जाएगी, जिग जैग टाइप में आपको उसके बीच से निकालना होता है। कभी आपको निकालना होता है एट टाइप में, एट टाइप में आपको रख दिया जाएंगे आपके चारों तरफ ड्रम, उसमें रख बीच से आपको गाड़ी निकालनी है। यदि ड्रम पे या लाइन पे टच हुई तो आप क्वालिफाई नहीं होंगे। उसके बाद में आपको चाहे करवाई जाएगी रैंप पे चढ़ना। रैंप पे आपको चढ़ानी है, लेकिन गाड़ी पीछे वापस नहीं आनी चाहिए। रैंप पे बिल्कुल सही से गाड़ी एकदम चढ़ानी आनी चाहिए। इसके तीनों चारों चीज़ें आपको आनी चाहिए, जिसमें बस भी महत्वपूर्ण है, बस भी देते हैं आपका टाटा का जो गाड़ी है वो मिनिमम देते हैं, लेकिन ए एल एस सबसे ज़्यादा आपकी जो गाड़ी होती है उसको दिया जाता है। उसी के आधार पर आपका स्किल टेस्ट करवाया जाता है। तो कैंडिडेट अपनी जो भी तैयारी करके जा रहे हैं अच्छे से स्किल टेस्ट की तैयारी करके जाएं, आपका सिलेक्शन पक्का हो जाएगा यदि स्किल अच्छे से आपने क्लियर कर लिया तो। क्योंकि ए सी सेंटर में आपने देखी होगी यदि ट्वेंटी परसेंट ट्वेंटी मार्क्स वाले कैंडिडेट का भी सिलेक्शन हो चुका है जो एग्ज़ाम में लेके आए हैं। लेकिन वहाँ पे क्या हुआ था, मेन था ड्राइविंग। ड्राइविंग यदि कैंडिडेट नहीं कर पाया, उन कैंडिडेट को वहाँ से डिस्क्वालीफाई कर दिया गया। तो ड्राइविंग की पूरी तैयारी करके जाएं।
अगली पोस्ट थी ड्राफ्ट्समैन ग्रेड थर्ड की पोस्ट थी, जिसमें अदर की एक पोस्ट थी ओनली। तो जितने भी कैंडिडेट ने दिया था ओनली बहुत ही कम कैंडिडेट थे इसमें ड्राफ्ट्समैन में। ड्राफ्ट्समैन का मेन काम रहता है आपका लेआउट वगैरह बनाना, स्केच वगैरह बनाना, कंप्यूटर में भी स्केच वगैरह का कंप्यूटर तैयार करना, और इसी का मेन काम रहता है ड्राफ्ट्समैन का। तो जो भी कैंडिडेट हैं ड्राफ्ट्समैन से संबंधित, तो उनके पूरा जो भी ड्राफ्ट्समैन का डिप्लोमा किया उसी के आधारित क्वेश्चन पूछे जाएंगे। साथ में ही आपको लेआउट वगैरह बनवाए जाएंगे। तो आप उसके बारे में आप देख सकते हैं, जो भी अपने डिप्लोमा में आपने जो किया है उसी के बारे में ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट वैकेंसी थी मैसेंजर का क्या होता है, जो फौज में डाक लानी और ले जानी और उस पर सील ठप्पे लगाने या उस पर जो भी भेजने, जो सेक्शन कंसर्न सेक्शन है उसमें देने के लिए रजिस्टर में एंट्री करके उनको देना, यही मैसेंजर का काम होता है। मैसेंजर का काम आप बाहर के सिविल पोस्ट ऑफिस में पोस्टमैन का जो काम होता है उससे ऐड कर सकते हैं। उसी के साथ मान सकते हैं कि आपका जो पोस्ट ऑफिस से जो कलेक्ट करके लेके आना डाक, जो भी सेक्शन है उनसे मेन ऑफिस में ला के वहाँ पे उसको ठप्पे सील लगाना और उसका रजिस्टर में एंट्री करना, और जो सेक्शन है, जो भी कंसर्न सेक्शन जिसको देना है, भाई जैसे किसी का नाम होता था बाहर में सिविल पोस्ट ऑफिस में क्या होता है, किसी के पोस्टमैन किसी भी नेम, नेम से डाक आती है और यहाँ सेक्शन मतलब यूनिट में वो जो ऑफिसें होते हैं उनके ऑफिस के नाम पर जो भी डाक आती है उसको, उसको डिस्ट्रीब्यूट करना ही मैसेंजर का काम होता है। मैसेंजर का कोई भी स्किल टेस्ट में अलग-अलग जो भी यूनिट है वो अलग-अलग प्रकार का स्किल टेस्ट करवा लेती हैं। जो मेन स्किल टेस्ट रहता है इसमें जो भी एस सी वगैरह या एप्लीकेशन वगैरह आपसे लिखवा ली जाती है। साथ में ही इसमें आपके पर्सनल क्वालिफिकेशन के बारे में क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसमें आपका पूछा जा सकता है कि आपने कहाँ तक पढ़ा है, आपको रीडिंग आती है कि नहीं आती है। हिंदी इंग्लिश में दोनों में आपकी रीडिंग करवा के देखी जा सकती है। यदि आपको लेटर कोई आया है और आपको रीडिंग नहीं करनी आती है, आपको यही नहीं पता है कि यह लेटर में लिखा क्या है, किसके सेक्शन के नाम पे रिमार्क किया गया है, किसको आपको देना है वह लेटर, तो आपको यही मेन महत्वपूर्ण इसमें काम रहता है। तो आपको ये दूसरी बात ये रहती है कि जो आपके रिटन एग्जाम में मार्क्स रहते हैं, वो एग्जाम में जो आपके मार्क्स हैं उसी के आधार पर आपकी मेरिट निकलती है, न कि आपकी इसकी स्किल के। स्किल ओनली क्वालिफाई मार्क्स रहता है, इसमें कोई भी मार्क्स नहीं रहता, इसमें कोई भी कैंडिडेट फेल नहीं होता, ओनली आपकी क्वालिफाई मार्क्स रहता है। तो कैंडिडेट जो भी मैसेंजर से संबंधित है वह बिल्कुल भी नहीं डरे, वो जो आपकी क्वालिफाई मार्क्स से रहेगी ओनली आपकी जो रिटन एग्जाम में आपने जो कर दिया है उसी के आधार पर आपकी मेरिट बढ़ने वाली है, उसी के आधार पर आपका सब कुछ होने वाला है। इसमें ओनली क्वालिफाई नेचर है ये ओनली, इसमें कुछ भी नहीं होने वाला है आपका। तो कैंडिडेट बिल्कुल भी नहीं डरे इसमें, आप हिंदी इंग्लिश की रीडिंग मार के जाएँ, एसे वगैरह पढ़ के जाएँ। इसमें आपके वो बता दूं कि आपकी जो ड्रेस रहती है वो वाइट शर्ट होती है, उसके बाद में आपकी ब्लू पैंट या ग्रे पैंट आपकी रहती है। फाइव थाउजेंड आपको पर ईयर आपको वो ड्रेस अलाउंसेज मिलता है इसमें, तो आपको इसमें ड्रेस पहननी ज़रूरी होती है। तो जो भी कैंडिडेट हैं एम टी एस मैसेंजर से, उनका आपको मैं बता दिया है कि आपको ड्रेस लागू रहती है उसमें।
अगली वैकेंसी थी फटिक मैन की, जिसमें आपकी टोटल पाँच वैकेंसी थी। बहुत ही कम कैंडिडेट ऐसे मिले हैं जो फटिक मैन से अप्लाई किया है और जो मेरे कॉन्टेक्ट में आए हैं, बहुत ही कम कैंडिडेट। फटिक मैन एक ऐसा होता है, लेबर टाइप होता है, जो भी इंस्टीट्यूट या जो भी ट्रेनिंग सेंटर होते हैं उसमें लेबर को फटिक मैन बोला जाता है, जिसमें लेबर में आपका पूरा कंप्लीट फिजिकल करवाया जा सकता है। तो आपकी अलग अलग जो भी यूनिट होते हैं उनमें अलग अलग टाइप का फिजिकल करवाया जाता है। किसी में सौ मीटर की दौड़ होती है तो किसी में सोलह सौ मीटर की दौड़। तो आप फिजिकल के लिए पूरे प्रिपेयर होके जाएं, या आप रस्सा भी किसी किसी में सेंटर में कर चढ़वाया जाता है, या लंबी कूद भी करवाई जाती है, या जो ऊंची कूद भी करवा ली जाती है। तो आपका फिजिकल है अलग अलग टाइप से होता है अलग अलग सेंटरों में, तो आपका फिजिकल के लिए पूरी तरह प्रिपेयर होके जाएँ। ऐसे भी कुछ सेंटर मिले हैं जिनमें फिजिकल हुआ भी नहीं है, ओनली नॉर्मल आपका वजन उठवा के गाड़ी में डलवाने का ही काम किया है, कैरी कर, कैरी करवाने का ही काम। अगली वैकेंसी थी चौकीदार की। चौकीदार में आपकी एक ही पोस्ट थी, जो कि चौकीदार का पोस्ट का मेन काम रहता है, गेट पे ड्यूटी लगती है। लगभग जो सेंटर्स होते हैं उनमें आपकी जो गेट होते हैं, मेन गेट जहाँ पे आपके एंट्रेंस गेट होते हैं, उन पे आपकी एंट्री गेट करना, वहाँ पे आपके खड़े रहना, और आपकी आठ घंटे छः घंटे चालीस मिनट की आपकी ड्यूटी रहती है टोटल। मैंने एक अलग से वीडियो बनाया हुआ है जो भी ड्यूटीज़ के लिए या डिफेंस सिविलियन जॉब प्रोफाइल के बारे में मैंने एक अलग से वीडियो बनाया है, तो वहाँ जाके आप चेक कर सकते हैं। और जो चौकीदार की वैकेंसीज में फिजिकल भी करवा सकता है, और जो भी सिक्योरिटी से संबंधित क्वेश्चन पूछ
कुछ इंपॉर्टेंट आपके निबंध ऐसे वन मैंने आपको लिए आपके चॉइस किए हैं, जिसमें आपके वायु प्रदूषण, शिक्षा का महत्व है, स्वच्छ भारत अभियान ये है। अभी लेटेस्ट एग्जाम में आया था जो कि एमसीटी महू में जो सिग्नल की एग्जाम थी उसमें यह पूछा गया था स्वच्छ भारत अभियान, छात्रों को बढ़ता तनाव, परिवार की जिम्मेदारियां, इनके बारे में क्वेश्चन आए थे। पत्र के बारे में प्रधानाचार्य पर आवेदन लिख सकते हैं, फीस भुगतान के लिए अपने दोस्त को पत्र लिखें, कारण यदि शादी में शामिल होने में असमर्थ क्यों है, कॉलोनी में पन, पनपते मच्छरों के बारे में दिल्ली नगर निगम को चिट्ठी लिखना। नगर निगम को चिट्ठी लिखने वाली एक चिट्ठी आई थी, जो लेटेस्ट जो एग्जाम हुई थी उसमें जो एमसीटी में, उसमें आपके नगर निगम के लिए चिट्ठी लिखने के लिए आई थी। अपने दूसरी आपने होटल में जीवन में अनुभव के बारे में मित्र को पत्र लिखना, पुस्तकालय में एक से अधिक पुस्तकों के बारे में लाइब्रेरियन को पत्र लिखना, ऐसे आपके मैं इंग्लिश में भी आपको दिया गया है, इंग्लिश में भी आप ये टॉपिक देख सकते हैं। जितने भी टॉपिक हैं ये लेटेस्ट टॉपिक हैं, इनके बारे में आप ज़रूर पढ़ के जाएँ जो भी कैंडिडेट हैं। तो और मैंने आपको पीडीएफ भी इसकी उपलब्ध करवा रखी है, आप वहाँ टेलीग्राम ग्रुप पर पीडीएफ है इसकी, वहाँ पे आप पिन मैसेज में जाके चेक कर सकते हैं। इसी से संबंधित किसी कैंडिडेट की और कोई क्यूरी है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। साथ में टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करके वहाँ पर्सनल मैसेज भी आप कर सकते हैं।